आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे suzlon energy स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक में नियर अराउंड एट रुपीज और नाइन के कंसोलिडेशन को हमने कहा कि एक स्ट्रांगली बाइंग सजेशन है और पहला टारगेट जो है नियर अराउंड थर्टीन का, और चूंकि ट्वेल्व को ब्रेकआउट करेगा तो यहाँ चाहें तो पार्शियली प्रॉफिट बुकिंग करें। इसके बाद के जो लेवल्स आएंगे वो एटीन, ट्वेंटी फोर और फिफ्टी, ये तीन लेवल्स निकल करके आएंगे। और हमने क्या कहा कि टू हंड्रेड परसेंट तक के रिटर्न के लिए आप इजीली इस स्टॉक को होल्ड कर सकते हैं। यहां देखेंगे तो बहुत सारे लोगों का क्वेरी आ रहा है कि सर अभी बाय कर लें क्या, सर अभी एग्जिट कर दे क्या, सर अभी होल्ड करें क्या। इन सभी पॉइंट्स और न्यूज को समझे। इससे पहले I hope कि आपने premium Telegram market scientist premium के नाम से है उसको ज्वाइन कर लिया, जो कि बिल्कुल फ्री है। और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों में शेयर करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लें, जिससे कि आपको एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी और लर्निंग ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। इसी स्टॉक यानी suzlon के कंप्लीट एनालिसिस के लिए आप चाहें तो मार्केट साइंटिस्ट के चैनल को सर्च करेंगे और वहां पे हमने कंप्लीट एनालिसिस इस स्टॉक को कर रखा है। यहां देखेंगे आगे इस स्टॉक में हमने क्या देखा, 20 गीगावाट विंड एनर्जी इंस्टॉलेशन के मामले में वर्ल्ड का पहला ऐसा कंपनी बना है जहां हमने 17 कंट्रीज, 5 कंटिनेंट्स और मतलब पूरे एक्सपेंशन करते हुए कंपनी को देखा है। कंपनी डेट को रिकंस्ट्रक्ट कर रही है, ऑर्डर मल्टीपल आ रहे हैं, कंपनी के जो, अ, क्यू फोर के रिजल्ट थे वो बेहतर थे, कंपनी के डेट कम होते दिख रहे हैं, कंपनी के रिजर्व जो माइनस सेवेंटीन थाउजेंड करोड़ का आसपास हुआ करता था वहां से माइनस वन थाउजेंड करोड़ पे आते, अब ये तो पॉजिटिव भी होते दिख सकता है। यहां इसी प्रकार के मल्टीपल न्यूज दिख रहे हैं। यहां देखें तो डिलीवरी बेटर, ट्रेंड आउटस्टैंडिंग, और यहां चार्ट देखें तो राउंडिंग पैटर्न का टारगेट आपको 19 से 22 तक के इजीली दिखेंगे जो इन्वेस्टर हैं। अब क्वेश्चन है कि सर इस समय बाई करें कि नहीं करें। मुझे लगता है कि आपको कर देना चाहिए इग्नोर अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं, क्योंकि ऑलरेडी जो स्टॉक 60% पिछले 5 से 8 दिन में ट्रेड कर जाए, हो सकता है कि यहां से 100% करे, लेकिन जो रिस्क रिवार्ड रेशियो है वो बेहतर नहीं होगा। तो जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं वो इग्नोर करेंगे। लेकिन अगर आपका होरिजन मोर देन 2 ईयर है, आप निवेश के लिए कर रहे हैं तो धीरे धीरे एक्युमुलेट करें। मैंने हमेशा कहा है कि लोअर लेवल से भी ट्रेंड देखेंगे तो हायर हाई हायर लो ही है, अपने सपोर्ट को ब्रेक नहीं कर रहा है। और दूसरा क्या ट्रेंड बन रहा है, राउंडिंग पैटर्न। तो यहां से पहला टारगेट 22, इसके बाद 34 और उसके बाद 50 प्लस, यानी यहां से भी लगभग 400% तक के गेन जो इन्वेस्टर हैं वो ले सकते हैं। ट्रेडर अपने रिस्क रिवार्ड रेशियो और जो स्ट्रेटेजी है उसके थ्रू ही ट्रेड करेंगे।